Welcome to my YouTube channel DD Education Center. मैं हूं धीरज गुप्ता और हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा दस के गणित में द्विघात समीकरण और द्विघात समीकरण में प्रश्नावली चार दशमलव तीन के पहले सवाल में आज के इस वीडियो में तीसरे सवाल को हल करेंगे और सीखेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपका पहले सवाल में तीसरा सवाल है four x square plus four under root three x plus three बराबर जीरो। इस द्विघात समीकरण को अस्तित्व हो तब इसे पूर्ण वर्ग बनाने की विधि द्वारा ज्ञात करना है। तो सबसे पहले इसको चेक कर लेते हैं कि इसका अस्तित्व है कि नहीं। तो अस्तित्व होने के लिए विविक्तर डी का मान निकालते हैं। विविक्तर डी का मान निकालते हैं। डी बराबर होता है आपका b square minus four A C. अगर डी का मान जो निकालेंगे वह जीरो या जीरो से बड़ा होगा तो आपका इस द्विघात समीकरण का अस्तित्व होगा। अगर जीरो से छोटा यानी माइनस में डी का मान आ जाएगा तो इस द्विघात समीकरण का कोई अस्तित्व नहीं होगा, तो आपका क्या होगा, इसके वास्तविक मूल नहीं होंगे। तो देखिए डी का मान निकालते हैं तो आपका देखिए b square minus four A C है ना, तो बी का मान क्या है, यक्स का जो गुणांक होता है वो बी का मान होता है। यक्स का गुणांक है आपका फोर अंडर रूट थ्री, तो आपका बी स्क्वायर है, तो बी की जगह पर क्या है, यक्स का गुणांक four under root three, square लगाए तो स्क्वायर लगा देंगे b square minus four A C, four A C, A का मान क्या होता है, यक्स स्क्वायर का जो गुणांक है वो ए का मान होता है। यक्स का स्क्वायर, यक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है चार, तो आपका हो जाएगा चार इंटू सी, सी का मान आपका है यहाँ पे तीन, तो आपका देखिए क्या हो जाएगा, चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री ही रहेगा, तो चार चौके सोलह तिया अड़तालीस हो जाएगा यहाँ पे, और आपका माइनस चार चौके चार चौके सोलह, सोलह तिया हो जाएगा अड़तालीस। तो यहाँ पे देखिए प्लस अड़तालीस माइनस अड़तालीस दोनों को काट देंगे तो आपका बचेगा जीरो। तो देखिए यहाँ पे विविक्तर डी का मान क्या आया, जीरो आया, तो आपका अस्तित्व है, इस द्विघात समीकरण का अस्तित्व है। डी का मान जीरो या जीरो से बड़ा आ गया तो समझ लीजिए कि उस द्विघात समीकरण का अस्तित्व होगा। अगर जीरो से छोटा आया यानी माइनस में आया तब आपका द्विघात समीकरण का कोई अस्तित्व नहीं होगा। उस कंडीशन में आपको लिख देना है कि दिए गए द्विघात समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं है। तो आपका देखिए अस्तित्व है, तो यहां से लिख देना है आपको अतः अस्तित्व है, अस्तित्व है। जब अस्तित्व है तो इस द्विघात समीकरण को पूर्ण वर्ग बनाने की विधि द्वारा हल करना है। तो हल कर दीजिए, आपका द्विघात समीकरण क्या है, फोर एक्स स्क्वायर, तो आप लिख लीजिए एक बार द्विघात समीकरण को, four x square plus four under root three और आपका एक्स जो है करड़ी से बाहर है और आपका प्लस थ्री है और बराबर है आपका जीरो। अब इसको पूर्ण वर्ग बनाने की विधि द्वारा हल करना है। पूर्ण वर्ग बनाने की विधि का मतलब है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में इसको लिखना है। तो यहाँ पर देखिए फोर एक्स स्क्वायर है तो इसको हम लिख सकते हैं टू एक्स का होल स्क्वायर, टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। और फिर आपका देखिए plus two A B, four under root three into x को क्या लिखते हैं, टू ए बी के रूप में लिखते हैं। टू ए, ए की जगह पे टू एक्स है तो टू एक्स लिख दिया हमने।
तो आपका देखिए चार यक्स है तो दो दूनी चार यक्स हमने लिख दिया। अब बचा है अंडर रूट थ्री ना तो अंडर रूट थ्री को आप लिख दीजिए यहाँ पे अंडर रूट थ्री। अब देखिए इन सब का गुणा करेंगे तो फोर अंडर रूट थ्री और इंटू यक्स आ जाएगा, इतना ही आएगा। दो का गुणा दो में करेंगे चार हो जाएगा, चार एक्स अंडर रूट थ्री, यही तो है चार एक्स अंडर रूट थ्री हो गया। तो हमें बी के स्थान पे क्या मिला, अंडर रूट थ्री। तो आपको क्या करना है, अंडर रूट थ्री को एक बार स्क्वायर के रूप में जोड़ देना है और इतना ही घटा देना है, माइनस अंडर रूट थ्री का स्क्वायर, क्योंकि आपका देखिए अंडर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस में और माइनस में दोनों कट जाएगा तो कुछ नहीं बचेगा, तो वापस से हम यहीं पे आ जाएंगे। प्लस थ्री बराबर जीरो है तो आपको प्लस थ्री बराबर जीरो लिख लेना है। और फिर यहाँ पर देखिए A square plus B square plus two A B जैसा दिख रहा होगा। टू ए एक जगह पे टू एक्स है तो यहाँ पे टू एक्स, बी की जगह पे अंडर रूट थ्री, तो बी का स्क्वायर अंडर रूट थ्री ही है बी, तो आपका देखिए हो गया कि नहीं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में। तो आपका देखिए इसको हम लिख सकते हैं A square plus B square plus two A B है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो ए के जगह पे टू एक्स है तो आपका हो जाएगा two x plus B, B की जगह पे अंडर रूट थ्री है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया। और फिर आपका देखिए यहाँ पे प्लस तीन है, लास्ट में देखिए क्या है, प्लस तीन है, और यहाँ पे देखिए माइनस अंडर रूट थ्री का होल स्क्वायर है, तो माइनस अंडर रूट थ्री का होल स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, तीन होगा, और यहाँ पे प्लस तीन है तो प्लस तीन बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा कि नहीं। और यहाँ पर देखिए अगले स्टेप में आपका हो जाएगा माइनस तीन प्लस तीन दोनों कट जाएगा, तो आपका बचेगा केवल two x plus under root three. मैं इधर कर लेता हूँ अब, आपका क्या बचेगा, two x plus under root three का होल स्क्वायर है ना, two x plus under root three का होल स्क्वायर है, तो साथ में देखिए इसको हम लिख सकते हैं two x plus under root three, एक कोष्टक में होल स्क्वायर है तो इसको इंटू के रूप में दो बार लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं, two x plus under root three. यहाँ पर देखिए two x plus under root three का होल स्क्वायर था, तो इसको हम गुणित के रूप में दो बार लिख दिए और बराबर बचेगा आपका जीरो, बाकी सब कट ही चुका है, यहाँ से तीन से तीन कट ही चुका है। यहाँ पर देखिए कैसे किया, जैसे दो का स्क्वायर होता है तो इसको हम टू इंटू टू लिख सकते हैं कि नहीं, अगर चार का स्क्वायर है कहीं तो चार इंटू चार लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं। उसी कॉन्सेप्ट पे हमने इसको लिखा, two x plus under root three का होल स्क्वायर था तो इसको दो बार मल्टीप्लाई के रूप में लिख दिया। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा आपका, देखिए दो कोष्टक में बराबर जीरो मिला हुआ है ना, तो आपको यहाँ से देखिए क्या करना है, यदि यदि two x plus under root three बराबर जीरो तो आपका देखिए टू एक्स बराबर क्या होगा, टू एक्स बराबर आपका हो जाएगा माइनस अंडर रूट थ्री और यक्स बराबर हो जाएगा आपका minus under root three by two. एक बार ये हो गया और एक बार आप इसको बराबर जीरो दिखा दीजिए, तो आपका देखिए यदि टू एक्स प्लस थ्री बराबर zero, two x plus under root three बराबर जीरो, तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस अंडर रूट थ्री और यक्स बराबर आपका क्या हो जाएगा minus under root three by two. तो यहाँ से देखिए इस द्विघात समीकरण के दो मूल हमें प्राप्त हुए, यक्स बराबर minus under root three by two और यक्स बराबर minus under root three by two. तो आपको लास्ट में लिख देना है अतः दिए गए दिए द्विघात दिए गए द्विघात समीकरण द्विघात समीकरण के मूल, अतः दिए गए द्विघात समीकरण के मूल आपका minus minus under root three by two comma minus under root three by two है, आपको लास्ट में ऐसा लिख देना है। तो ये देखिए तीसरा सवाल भी आपका पहले सवाल में हल हो चुका है। आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो वीडियो को स्टॉप करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सवाल समझ में आ गया होगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा।